हेलो एवरिवन आजकी जो वीडियो है वो देली उन्युवसिटी के उपर है बीए प्रोग्राम कोर्स के उपर अगर आपको देली उन्युवसिटी से बीए प्रोग्राम करना है कोई साभी कॉम्बिनेशन अगर आपको B.A. प्रोग्राम History प्लस Political Science करना है जिग्राफी प्लस E. कुनी है तो कोई सी भी B.A. प्रोग्राम में कोई सा भी Combination होता है Combination बेसिकली हम किसे कहते हैं Combination का मतलब होता है जैसे B.A. Political प्लस History तो Political और History आपका ये Combination है आप लोग geography plus history कर जो तो यह परिश्ट है तो बे अ परोग्राम अगर आपको करना है किसी भी combination से यानि बे अ परोग्राम करना अगर आपको तो सबसे पहली चीज़ eligibility criteria की बात करूएं मैं और यह list B1 और B2 है कैसा explain करने वाला हूं जो Delhi University की लिच्ट है और सी उटी में आपको इस सब्जेट के एक्जाम दे कर आना है क्योंकि अगर आपने सी उटी के अंदर गला सब्जेट का एक्जाम देकर आ जाते हो तो आपका admission नहीं होगा मैं clearly बता रहा हूँ देखो NTA का काम सिर्फ exam conduct करवाना है यह मैं हर वीडियो में बोलता हूँ इसलिए बोलता हूँ ताकि आपको समझ माँ है NTA का काम सिर्फ exam conduct करवाना result declare करना है ठीक है आपको result जैसे ही NTA दे देगा आपका exam हो जाएगा आपसे कहते हैं अप जाओ अपनी university में जिसमें आपको apply करना है particular university आपका दुबारा से re-verify करती है ठीक है तो यह चीज़ दिहान लखनी है आपको आप लोगों को पता होगा NTA आपसे कोई बहुत ज़्यादा document नहीं मांगे क्यों नहीं मांगे क्योंकि NTA काम सिर्फ यह है exam को conduct करवाना आपसे basic आपकी image और signature होते है ठीक है वो इसलिए मांगे जाते हैं ताकि आप लोग center में जाओगे exam देने तो वो एक बार re-verify कर सके बाकी जो आपके document होते हैं mark sheet और बहुत सारी चीज़े होती है वो बाद में ही आपसे मंगवाया जाता यूनिवर्सिटी जब आपस फिल करवाती है तो जब यूनिवर्सिटी आपस मांगती है तो यहाँ पर देली उनिवर्सिटी की दो list है पहली है list A तो list A हम किसे कहते है language section है और यह जो है सभी के सभी language है तो इसमें कोई doubt नहीं है आप लोग कोई सभी exam देखर आते हो तो so it ठीक है लेकिन धियान एकना आपको इन ही list में से जो list A है बहुत सारी language है इनका जब आप exam दोगी तो वो subject आपके पास class 12 में होना चाहिए अगर आपने हिंदी का exam देकर आगए और हिंदी आपके पास class 12 में नहीं थी और आप स्यूटी गंदर देकर आजाते हो exam ठीक है क्योंकि NTI का हमते exam conduct करवाना है तो आप हिंदी का देकर आजोगे कोई issue नहीं है लेकिन जब आपका Delhi University में admission होगा तो आपका form reject कर दिया जाएगा यह कहते हुए कि आपने हिंदी class 12 में नहीं पड़ी थी तो यह ध्यान लखना वही language आपको देकर आनी जो आपने class 12 में पड़ी थी तो यहाँ पर मैं नीचे आता हूँ यह list A है और यह जो है list आपकी B1 और B2 है आप लोग यहाँ पर देख रहो ना यह B1 list है आप लोग यहाँ देख भी रहो B1 B1 में 18 subject हैं और यह जो आपकी list है यह B2 की list है ठीक है यह B2 की list है जहाँ पर आपके no subject mention है अब यहाँ पर यह है क्या मैं आगे explain करता हूँ यह B2 की दोनों combination आपको follow करने है पहला combination है आप लोगों कोई एक language देकर आनी है language देकर आनी है history का ओ मतलब हिंदी है English है ठीक है Persian है उर्दू है संस्कृत है तो कोई से भी language देकर आ सकते हैं जो मैंने उपर लिस्ट दे रहा की है वीडियो में वीडियो बेक कर सकते हैं आपको पता चलिया है कौन से लिस्ट में ने बता रखी है दूसरा है any two subject जो है आपको लिस्ट B1 से उठाने तो यह जो आप लोग B1 की जो लिस्ट देख रहे हो ना यह पूरी लिस्ट है B1 की 18 subject की तो इन में से कोई आपको दो सब्जेक्ट C.U.T. गंदर देकर आने है यानि एक language और दो सब्जेक्ट यहां से B1 से देकर आने है अब यह धियानक ना जो B1 से जो आप सब्जेक्ट चूस करोगे वो आपके पास class 12 में होने चाहिए यानि आप जो भी C.U.T. गंदर एक्जाम देकर आता है जिस सब्जेक्ट का वो class 12 में आपके पास पढ़ा होना चाहिए अपने class 12 में वो subject नहीं पढ़ाता आपका देली उनिवेसिटी फॉर्म डिजेक्ट कर देगा और अगर आपके पास जोग्राफी थी और हिस्ट्री थी तो आप जोग्राफी हिस्ट्री का एक्जाम देकर आऊगे अगर आप science background के student थे तो आपको science के ही subject देकर आने है यह मत सोचा कि मैं BA program करूँ है तो मैं कोई से भी जिस domain में जाना चाहता हूँ उस domain का paper देकर आजाओ ऐसा मत करना तो आपने जो class 12 में subject पढ़े उनिका exam देकर आना है दूसरे और बाकी आगे यहां पर any one subject आपको जो है B1 या B2 किसी से भी चूज कर लो या तो देखो तीनो subject आप लोग यहां से चूज कर लो B1 से ठीक है या फिर आप लोग क्या कर सकते हो B1 से तो दो subject चूज करना कंपल सरी है तीसरा subject यहां पर यहां से चूज कर सकते हो तीसरा subject ठीक है जो B2 है तो यहां पर मैं दुबारा explain कर दीता हूँ एक language है हो गई दो subject B1 की list से चूज करना है जो कंपल सरी है और एक subject और चूज करना है जो या तो आप B1 से चूज कर लो या B2 से आपकी ऊपर choice है यह अगर आप B1 से choice कर ले तो तो कोई issue नहीं है B2 से भी choice कर ले तो तो भी कोई issue नहीं है लेकिन यह जो चारो subject का आप स्यूटी गंदर exam देकर आओगे चारो subject आपके पास class 12 में पड़े होने चाहिए यानि as a subject आपके पास class 12 में होना चाहिए ठीक है आगे मैं बात करता हूँ बाकी दूसरा combination तो यह था हमारा पहला combination दूसरा combination जो बहुत बड़ा issue आता है general test का जो मैं अभी explain करता हूँ यहाँ पर दूसरा combination के अगर मैं बात करूँ तो दूसरे combination में same चीज़ है आपको एक language देकर आगे हिंदी, English, Persian जो भी आपको choice का है ठीक है वो class 12 में आपके पास होना चाहिए अब यहाँ पे आप लोगों का एक subject जो है यहाँ पे लिखा है यानि one subject from either list B1 और B2 तो यह तो B1 या B2 या जो total आपक को CUT गंदर exam देना तो एक domain आपका एक language हो गई एक domain में आपकी एक domain होगी है जो list B1 B2 किसी से भी होना चाहिए और section 3 आपका general test है ठीक है तो आप लोग GT का exam देकर आओगे general test का exam देकर आओगे तो अगर आप लोग उपर वाले combination को follow कर तो B.A. program कंदर तो आपको चार subject देन है अब एक और query आई है कि भाई यह general test जो है हम लोगों के पास class 12 में नहीं होता देखो एक common से चीज़ है general test कोई subject नहीं होता है ठीक है यह कोई subject नहीं होता है यह general test normal होता है ठीक है तो यह सोचों कि general test मैंने क्या class 12 में पढ़ा होना चाहिए जो last year काफी बच्चे पूच र होगे वो आपके पास class 12 में होना अनिवारी है आपने पढ़ा होना चाहिए ठीक है तो यही सारी चीज़े आप लोग दियार नहीं है आपको बाकि आप लोग सी उटी की book भी purchase कर सकते हो सी उटी की already book आ चुकी है link आपको pin comment में description box में आपको link भी मिल जाएगा तो आप जाक कौन से subject है तो हम आपको explain कर दूआ ठीक है तो यही सारी चीज़े link whatsapp link book का link सभी चीजों का link मैंने description box में दे रखा है